हाई फेंड्स नमस्कार मैं रमेश शर्मा मोटिवेशनल स्पीकर बिजनस कोच आज आपके बीच में एक नए वीडियो के साथ स्वागत है आपका हमारे यूट्यू चैनल पर दोस्तों आज का जो टॉपिक है मैं असा मांता हूं कि इस टॉपिक पर आपको बहुत मज़ा आएगा सुनने का भी बज़ा आएगा दोस्तों हर आदमी कामिया रोना चाहता है हर आदमी की मैं सफल होना चाहता तरहिए Méरे यूट्यू चैनल को यदिया भी अब تक आपने सबस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज आप सब्सक्राइब करें ना कि हमारे आने वाले सभी वीडियो आपका नोटिफिकेशन आपको समय पे मिलता रहे दोस्तों जीतने के लिए पागल होना बहुत जरूरी है यह पागल क्या होता है दोस्तों पागल की कई परिवाशा है पागल उन होता है पागल होने के पीछे उसके सपने होते हैं पागल होने के पीछे कई ऐसी चीज़े होती है जो आदमी को पागल कर देती है दोस्तों यदि आप भी पागल है किसी काम के पीछे तो मैं आपको आज बताना चाहूंगा कि इस पागल का मिनिंग क्या है इस पागल होने क अर्थ क्या है दोस्तों तीन शब्दों से मिलकर बना है पागल पागल से पाना किसी चीज को पाने के लिए गल से गतिशीर और लग से लक्षय तो अगर हम इसको पूरे को मिला के देखें यनि किसी लक्षय को पाने के लिए गतिशील रहने वाले विक्ति को पागल कहा जाता है किसी भी लक्ष्या को पाने के लिए लगलतार जो विक्ति चलता रहता है उसे पागल कहा जाता है अब आप इसकी परिवाशा देखिए कैसे होती है जब भी विक्ति किसी काम में पागल हो जाता है तो आप पूरा दिन रात उसके दिवाग उसके बारे में सोचते रहेंगे, उसकी गली का चक्कर लगाते रहेंगे, लोग आपको बोलने लगेंगे ये लड़का उस लड़की के प्यार में पादल हो गया है, ये सब्रोग, अर्थात आप जिस चीज के पीछे लगातार प्रय प्रयास करते हुए, आगे बढ़ रहे हैं, और उसकाम में आपका पूरा फोकस है, आप दिन रात उसके उपर दिमाग लगाकर, ध्यान लगाकर लगातार प्रयासरत हैं, तो आप समझे पागल हैं, जब तक आप किसी काम के पीछे ऐसे पागल नहीं होंगे, तब तक आपक पागल होना पड़ेगा, अपनी चाहतों के पीछे पागल होना पड़ेगा, अपने खुट के पीछे पागल जब तक नहीं होंगे, तब तक कुछ भी नहीं बढ़े。 तो क्या, आप भी पागल हैं? यदि हा, तौ बिल्को सही जा रहे हैं. उमीद करता हूँ, ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और ऐसे ही लगताथ वीडियो आपके बीच में आते रहेंगे यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आप इसे सब्सक्राइब कर लें थैंक्यों